नमस्कार साथियों, मैं नागेंद्र सिंह चौहान HP education के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम भारतीय संविधान के एक महत्वपूर्ण विषय प्रस्तावना पर विचार करेंगे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर आज हम विचार करेंगे। देखिए साथियों, प्रस्तावना को लेकर बहुत से प्रश्न परीक्षाओं में आते रहते हैं और वे प्रश्न कभी कभी बहुत इजी भी होते हैं और कभी कभी जो हैं वो हमें कंफ्यूजन भी पैदा करते हैं। तो सर साथियों, आज अपनी क्लास में जो है अपन जो है वो सारे कंफ्यूजनों को दूर करते हुए अच्छे से जो है भारतीय संविधान की प्रस्तावना को समझेंगे। देखिए साथियों, पहली बात तो यह है कि इसे प्रस्तावना क्यों कहा गया। पहली बात तो इसे प्रस्तावना क्यों कहा गया। देखिएगा कि हम सब जानते हैं कि भारतीय संविधान का निर्माण जो है, भारतीय संविधान का निर्माण जो है वो एक संविधान सभा द्वारा किया गया और संविधान सभा का निर्वाचन भारतीय जनता द्वारा किया गया। तो ये संविधान सभा जो है वो जिन उद्देश्यों को, जिन मूल आदर्शों को भारतीय संविधान में सम्मिलित करना चाहती थी, उन मूल आदर्शों को इस प्रस्तावना में प्रस्तुत किया गया है, इसलिए इसे प्रस्तावना कहा गया। प्रस्तावना को भारतीय संविधान का दर्पण, भारतीय संविधान का दर्शन, भारतीय संविधान की फिलोसॉफी भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे संविधान निर्माताओं के मन मस्तिष्क में जो मूल आदर्श थे वो मूल आदर्श जो हैं वो इस प्रस्तावना में प्रस्तुत होते हैं, इसलिए इसे प्रस्तावना कहा जाता है। देखिएगा साथियों, प्रस्तावना का जो आधार है, प्रस्तावना का जो आधार है, देखिएगा अपन जानते हैं प्रस्तावना का जो आधार है, देखिएगा कि हम जानते हैं कि भारतीय संविधान सभा की अंतिम बैठक जो है वो कब होती है, तो 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की अंतिम बैठक होती है। और इस संविधान सभा की अंतिम बैठक में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा एक उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया जाता है, एक उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया जाता है और यही उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो आगे चलकर 22 22 जनवरी 1947 को पारित किया जाता है। प्रस्तुत कब किया जाता है? 13 दिसंबर 1946 को। किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और उद्देश्य प्रस्ताव के नाम से प्रस्तुत किया जाता है, जिसे पारित कब किया जाता है? तो 22 जनवरी 1947 को पारित किया जाता है। इस प्रकार से भारतीय संविधान की प्रस्तावना जो है, इसका आधार पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तुत किया गया उद्देश्य प्रस्ताव है। देखिएगा, हम बात करते हैं कि ये जो उद्देश्य प्रस्ताव जो है, ये जो प्रस्तावना है, उसका विचार कहां से लिया गया? हमारे संविधान निर्माताओं द्वारा इसका विचार कहां से लिया गया? तो देखिएगा साथियों कि विश्व में सबसे पहले संविधान में प्रस्तावना का विचार या संविधान में प्रस्तावना को अमेरिका के संविधान में सम्मिलित किया गया था और अमेरिका के संविधान से ही विश्व के विभिन्न देशों ने इस प्रस्तावना को अपने संविधान में इस प्रस्तावना को अपनाया। तो इसी प्रकार हमारे भारत के संविधान निर्माताओं ने भी इस प्रस्ताव को जो है, इस प्रस्तावना को जो है वह कहाँ से ग्रहण किया, कहाँ से ये विचार लिया? तो कहाँ से लिया? अमेरिका से लिया। कहाँ से लिया? अमेरिका से जो है यह विचार हमने ग्रहण किया। देखिएगा साथियों, ये प्रस्तावना जो है, इसमें कुछ इस प्रकार से वर्णन किया गया है कि हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता को प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्पित होकर आज इस संविधान सभा में 26 नवंबर 1949 को मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी विक्रम संवत 2006 को दृढ़ संकल्पित होकर अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। इस प्रकार से हमारे भारतीय संविधान की प्रस्तावना है। देखिए साथियों, इसमें कुछ शब्द आए हैं जिन्हें हमें पकड़ना है और प्रश्न आजकल जो है वो वहीं से बनते हैं। देखिएगा, सबसे पहले तो हमें ध्यान रखना है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत शब्द कितनी बार आया है। तो भारत शब्द कितनी बार आया है? दो बार आया है। देखिएगा, एक तो ये और दूसरा ये कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत शब्द दो बार आया है। उससे आगे हम बात करते हैं <clears throat> कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि हम भारत के लोग। तो ये जो हम भारत के लोग जो वाक्यांश हैं, यह हमने भारतीय संविधान निर्माताओं ने इसे कहाँ से ग्रहण किया है? तो इसे जो है वह अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है। कहाँ से ग्रहण किया है? तो अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है। इसका तात्पर्य क्या होता है? इसका तात्पर्य यह होता है कि इस संविधान का निर्माण जो है वो संपूर्ण भारतीय जनता ने मिलकर किया है। अपन जानते ही हैं कि संविधान का निर्माण संविधान सभा ने किया है और संविधान सभा का निर्वाचन जो है वो भारतीय जनता ने किया है। इसका मतलब ये हुआ कि हम भारत के लोग, अर्थात इस संविधान का निर्माण जो है वो संपूर्ण भारत ने मिलकर किया है और इसकी अंतिम शक्ति जो है वो किसमें निहित है? तो भारतीय जनता में निहित है। देखिएगा, कभी कभी यहां से एक प्रश्न बनता है। प्रश्न ये बनता है कि भारतीय संविधान की संप्रभुता किसमें निहित है? ओके, और इसके चार ऑप्शन आते हैं कि ऑप्शन नंबर ए में आता है राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी में आता है संविधान, ऑप्शन नंबर 3 आता है जनता और ऑप्शन नंबर 4 आता है उच्चतम न्यायालय। तो अपन जो है वो कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं और वहां पर अपन संविधान भी कर सकते हैं और राष्ट्रपति भी कर सकते हैं, परंतु चूंकि भारतीय संविधान भारत की जनता के नाम से अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया है, इसलिए भारतीय संविधान की संप्रभुता जो है वो भारतीय जनता में निहित है। किसमें निहित है? तो भारतीय जनता में निहित है। देखिए साथियों, आगे लिखा हुआ है यहाँ पर संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, इसका मतलब होता है कि भारत की संप्रभुता जो है वह भारत में ही निहित है। इसका मतलब यह है कि भारत जब अपनी विदेश नीति बनाएगा तो न तो वह किसी बाह्य दबाव में और न ही वो आंतरिक दबाव में अपनी विदेश नीति का निर्माण करेगा, स्वतंत्र होकर अपनी विदेश नीति का निर्माण करेगा।
आगे देखते हैं हम समाजवादी। आगे लिखा हुआ है समाजवादी। मूलतः समाजवादी जो विचारधारा है वो कार्ल मार्क्स के विचारों से निकली हुई है, परंतु भारतीय संविधान में समाजवादी का मतलब होता है कि धन का जो है वो एकत्रीकरण किसी एक वर्ग विशेष में, यानी कि धन का केंद्रीकरण न हो, धन का केंद्रीकरण न हो और धन जो है वो समाज के सभी वर्गों में जो है उसका बंटवारा हो। साथ ही समाजवादी का मतलब होता है कि समाज के सभी वर्ग के लोगों के जो है वो न्यूनतम आवश्यकताएं पूरी हो और संसाधन जितने भी हैं, है ना, भारत के जितने भी संसाधन हैं उस पर सभी लोगों को जो है वो समान अधिकार हो। इस प्रकार से समाजवादी धारणा जो है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में अपनाई गई है। आगे लिखा हुआ है साथियों यहाँ पर पंथ निरपेक्षता। पंथ निरपेक्षता का मतलब यहाँ पर नकारात्मक रूप से नहीं है, सकारात्मक रूप से है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत का अपना कोई धर्म नहीं है, परंतु वह सभी धर्मों के प्रति, सभी पंथों के प्रति जो है वह समान भाव रखेगा और विशेष रूप से अल्पसंख्यकों के लिए जो है वह विशेष रूप से यहाँ पर उनके उत्थान के लिए विशेष प्रावधान किए जाएंगे। जैसा कि हम जानते ही हैं कि भारतीय संविधान में अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अनुच्छेदों में उनका प्रावधान किया गया है। देखिए साथियों, आगे लिखा हुआ है लोकतंत्रात्मक। लोकतंत्रात्मक का मतलब होता है कि लोगों का शासन, डेमोक्रेसी, और अपन बेहतर रूप से जानते हैं कि भारत में डेमोक्रेसी है। आगे लिखा हुआ है साहब यहाँ पर गणराज्य। क्या लिखा हुआ है? गणराज्य। देखिएगा आपको गणराज्य जो है, हमने जो पढ़ा था कि भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत कौन कौन से हैं और कहां कहां से हमने लिए हैं, इसमें एक स्रोत ये भी है गणतंत्र। और गणतंत्र का मतलब होता है, आपको एक ट्रिक याद होगी, फाग, फाग। इसका मतलब ये हुआ कि हमने फ्रांस से, कहां से? फ्रांस से क्या लिया है? गणतंत्र, रिपब्लिक। अपन मनाते हैं ना रिपब्लिक डे, तो हमने फ्रांस से, ये ट्रिक अपन को याद रखनी है, फाग, जिससे अपन को याद आ जाएगा कि फ्रांस से क्या लिया है हमने, फ्रांस से हमने लिया है गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था। इसका मतलब यह हुआ कि भारत का जो राज्याध्यक्ष है गणतंत्रात्मक गणराज्य, भारत का जो है वह राज्याध्यक्ष है, उसका वह वंशानुगत न होकर उसका प्रति 5 वर्ष में जो है उसका क्या होगा, तो उसका प्रति 5 वर्ष में जो है उसका चुनाव होगा, निर्वाचन होगा और उसके द्वारा उसको चुना जाएगा। जिस प्रकार से भारतीय राष्ट्रपति को प्रति 5 वर्ष में चुना जाता है। देखिएगा आगे लिखा है यहाँ पर भारतीय संविधान की प्रस्तावना में हमें 3 प्रकार के न्याय दिए गए हैं। कितने प्रकार के न्याय दिए गए हैं? 3 प्रकार के। कौन कौन से? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय है। देखिएगा कभी कभी परीक्षा में प्रश्न ऐसे भी आ जाता है कि भारतीय संविधान में कितने प्रकार के न्याय प्रदान किए गए हैं, तो वो बहुत इजी क्वेश्चन हो गया है और वह 3 प्रकार के हो गए। परंतु वह पूछ ले कि भारतीय संविधान में प्रदान किए गए न्यायों को क्रम से जमाइए, क्रमशः। तो देखिएगा अपन को याद रखना है कि सामाजिक रूप से सभी व्यक्ति जो हैं उनको समाज के सभी वर्गों का जो है वो उत्थान हो। आर्थिक का मतलब है सभी की मूलभूत आवश्यकताएं जो हैं, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान, सबको प्राप्त हो। आगे लिखा हुआ है राजनीतिक न्याय, मतलब सभी को मताधिकार का, वयस्क मताधिकार का अधिकार प्राप्त हो। तो इस प्रकार से भारतीय संविधान में 3 प्रकार के न्याय दिए गए हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय दिए गए हैं। इसी प्रकार से भारतीय संविधान की प्रस्तावना में 5 प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। कितने प्रकार की दी गई है? 5 प्रकार की स्वतंत्रता। कौन कौन सी? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। कौन कौन सी? विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। देखिएगा अपन जानते ही हैं कि भारतीय संविधान में विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, अर्थात प्रत्येक भारतीय अपने विचारों को व्यक्त करने के लिए स्वतंत्र है, यहाँ तक कि वह सरकार की आलोचना करने के लिए भी स्वतंत्र है और सरकार की आलोचना भी करता है, जैसा कि अपन मीडिया में आए दिन देखते रहते हैं। विश्वास, विश्वास का मतलब मैं आस्तिक भी हो सकता हूं और मैं नास्तिक भी हो सकता हूं, ये मेरे विश्वास पर डिपेंड है। इस प्रकार से प्रत्येक भारतीय नागरिक वह जो है वो आस्तिक भी हो सकता है और नास्तिक भी हो सकता है। धर्म, धर्म का मतलब यह है कि यहाँ व्यक्ति जो है या भारतीय नागरिक जो है वो किसी भी धर्म को जो है, किसी भी धर्म को मान सकता है, उस धर्म का अनुसरण कर सकता है। और उपासना का मतलब है कि भारतीय नागरिक जो है वह किसी भी प्रकार से अपनी पूजा पद्धति को अपना सकते हैं। इस प्रकार से भारतीय संविधान की प्रस्तावना में 5 प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता दी गई है। देखिए साथियों, अभी हमें बहुत इजी लग रहा है, परंतु कभी-कभी क्या होता है कि परीक्षा में जब ये आते हैं और प्रश्न यहाँ से ऐसे बनता है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्न में से कौन सी स्वतंत्रता नहीं दी गई है, तो इन पांच के अलावा जो देगा वो नहीं दी गई है ऑब्वियसली, परंतु हमें डेफिनेटली इन पांचों को इसी क्रम में याद करना है, क्योंकि हो सकता है वो क्रम पूछ ले, तो इसलिए इन्हें क्रम में हमको याद करना है। साथ ही आगे लिखा हुआ है प्रतिष्ठा और अवसर की, प्रतिष्ठा और अवसर की समता या समानता प्रदान की गई है। प्रतिष्ठा या अवसर की समता या समानता प्रदान की गई है। प्रतिष्ठा का मतलब यह है कि प्रत्येक भारतीयों को, प्रत्येक व्यक्ति को जो है वह न्यूनतम अधिकार प्राप्त है और न्यूनतम जीवन जीने का पूरा पूरा अधिकार है, और अवसर प्रत्येक भारतीयों को आगे बढ़ने के लिए समान अवसर प्राप्त होंगे। ओके, और इस प्रकार से भारतीय संविधान सभा ने इस संविधान को 26 नवंबर 1949 को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया। देखिए साथियों, यहां पर अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित, कभी कभी परीक्षा में प्रश्न ऐसे भी आता है कि निम्न भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्न शब्दों को क्रम से जमाइए, और ये इन्हें आगे पीछे कर देगा। कभी कभी किसी ऑप्शन में आत्मा को आगे ले आएगा और अंग को पीछे ले आएगा, कभी किसी ऑप्शन में इसको आगे ले आएगा और इसको पीछे ले आएगा, मतलब ये क्रम जो है वो आगे पीछे कर देगा, और इस प्रकार से जो है वो हमें पूछ सकता है। तो साथियों, इसको याद करने का सबसे इजी और सबसे आसान तरीका यह है कि हम ये याद करें कि सबसे पहले हमारे अंग आए, क्या आए, हमारे अंग आए, और सबसे बाद में हमारी क्या आई, आत्मा आई। तो इससे हमें जो है वो इजी और कंफर्म याद हो जाएगा कि सबसे पहले हमारे अंग आए मतलब अंगीकृत, और सबसे लास्ट में आत्मा आई, इसका मतलब आत्मार्पित। इस प्रकार से जो है वो भारतीय संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना को जो है वो अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया।